हेलो एवरीवन, स्क्रीन पर ये हमने nifty bank का चार्ट खोल रखा है। दोस्तों ये टू आवर के टाइम फ्रेम का चार्ट है। जैसा कि मैं आपको कंटिन्यूअस दो संडे से आपके साथ में डिस्कशन कर रहा हूँ, bank nifty अभी इस सप्लाई जोन में ट्रेड कर रही थी। अगर हम इस चार्ट को आगे थोड़ा एक्सटेंड करते हैं, बढ़ा देते हैं थोड़ा सा आगे, तो देखते हैं कि अभी भी इस रेंज को nifty bank नहीं तोड़ पाई है और यहाँ से नीचे आ रही है। और ध्यान दीजिएगा दोस्तों, हमने आपको बताया था जब यहाँ से अगर मार्केट नीचे आती है तो ये एक जो डिमांड जोन है जो एक बार को nifty bank में आराम से डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ पॉइंट का मूवमेंट दे सकता है। मैं दोस्तों इस एरिया की बात कर रहा हूँ जिसके बारे में आपको मैंने बताया था, आप जाके हमारी प्रीवियस वीडियो देख लीजिएगा। और देखिए इस डिमांड जोन में मार्केट यहाँ आई और देखिए ये अप्रॉक्स आप इस एरिया को मान सकते हैं, ये क्या लोअर लेवल था इसका, चालीस हज़ार आठ सौ तिरानवे। आप इसको ऑलमोस्ट मानिए चालीस हज़ार नौ सौ से, ये देखिए इकतालीस हज़ार एक सौ अठहत्तर, लगभग आपका ये ढाई सौ पॉइंट के मूवमेंट आपको मिल गया दोस्तों। इस डिमांड जोन को होल्ड किया। यही नहीं दोस्तों, बहुत ही सिंपल है nifty bank में nifty में trading करना, कोई मुश्किल नहीं है। अब जब मार्केट इस डिमांड जोन से यहाँ से आपको मूवमेंट दे दी, हो सकता है थोड़ा सा ऊपर जाए, फिर किसी छोटे टाइम फ्रेम के सप्लाई जोन में जाए, फिर वहां से टूटे, फिर ये एरिया देखिएगा, इसको आप दोस्तों प्लीज ध्यान से देखिएगा। ये जो टू our का हमारे पास में डिमांड जोन है, अभी तो आपको टू our में बहुत अच्छा डिमांड जोन नहीं दिख रहा है, मैं इसको आवरली में चेंज करता हूँ, वन आवर में। क्या बेहतरीन डिमांड जोन दोस्तों। इस एरिया को आप देखिए, ये एरिया अपने आप में बहुत अच्छी एरिया लग रही है। अगर मैं इसको मार्क करता हूं तो ये हो गई डिस्टल लाइन और ये हो गई प्रॉक्सिमल लाइन हमारे डिमांड जोन की। ये क्या एरिया है, चालीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर, four zero three seven five से लेकर ये ऑलमोस्ट चालीस हज़ार, मतलब चालीस हज़ार से लेकर के चालीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर के बीच का जो ये एरिया है, अगर मार्केट में यहाँ से मूवमेंट आता है ऊपर से नीचे की तरफ, हो सकता है भाई मार्केट थोड़ी सी यहाँ से ऊपर जाए और करते करते जब कभी भी आपकी एंट्री इस डिमांड में होती है तो यहाँ से आपको मार्केट में थोड़ा सा अच्छा खासा आप मूव देखने को मिल सकता है। ये एरिया बहुत ही अच्छी है दोस्तों, यहाँ nifty bank होल्ड कर सकती है। अब दोस्तों हम आते हैं nifty फिफ्टी में। आपने देखा होगा nifty bank तो गिर गई, लेकिन जो हमारा nifty फिफ्टी था वो ऊपर गया। क्यों? लॉजिक समझिए। लॉजिक ये है दोस्तों, nifty फिफ्टी का सबसे ज्यादा हाईली वेटेज स्टॉक है रिलायंस। आपने देखा होगा इस वीक रिलायंस में ठीक ठाक मूवमेंट आपको देखने को मिली अपसाइड में। तो जब उसका हाईली वेटेज स्टॉक भागेगा किसी सेक्टर का, तो वो अपने साथ में उस सेक्टर को भी लेकर जाएगा ऊपर। देखिए हमारे सामने nifty फिफ्टी का चार्ट ओपन है दोस्तों, इसको अभी डिस्कशन मैं आपसे दो वीक से कंटिन्यू कर रहा हूं। nifty फिफ्टी भी इस सप्लाई जोन में लगातार ट्रेड कर रही थी। अगर आप इस वीक के लिए इसको आगे एक्सटेंड करते हैं दोस्तों, तो आप देखेंगे कि अगेन इसी सप्लाई जोन में मार्केट थी, लेकिन ये सप्लाई जोन अब ब्रेक हो गया। ये देखिए दोस्तों, ये सप्लाई जोन आपका ब्रेक हो गया, उसका वजह से यहाँ पे जो डिमांड जोन बना दोस्तों, ये डिमांड जोन बना, बना। आप इस एरिया को मैं देखिएगा, इस डिमांड जोन में एंट्री मिलती है और देखिए nifty फिफ्टी यहाँ होल्ड हो जाती है। जो मेरे लिए अगला स्टेप दिख रहा है जहां से nifty bank या nifty फिफ्टी हो सकती है, तो nifty फिफ्टी में बैंक में आपको बता दिया, अब nifty फिफ्टी की बारी है। ये एरिया देखिए दोस्तों जो हमने मार्क कर रखा है, इसको अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो ये कौन सी एरिया है, सत्रह हज़ार सात सौ सत्तर मान लीजिए, one seven seven six nine मान लीजिए या one seven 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 zero मान लीजिए, यहाँ से लेकर के सत्रह हज़ार सात सौ बीस मान लीजिए, मतलब सत्रह हज़ार सात सौ बीस से लेकर के सत्रह हज़ार सात सौ सत्तर अप्रॉक्स ये एरिया जो डिमांड जोन है, ये क्या कर सकती है, nifty bank nifty फिफ्टी को आराम से होल्ड कर सकती है और यहाँ से आपको nifty फिफ्टी में आराम से सौ, डेढ़ सौ, दो सौ पॉइंट तक का मूवमेंट देखने को मिल सकता है दोस्तों। अगर मैं दूर की बात करूं कि दूर में क्या होना चाहिए, तो देखिए दोस्तों, ये जो छोटे छोटे डिमांड जोन सप्लाई जोन बनते हैं, मार्केट उसी को रिस्पेक्ट करते करते चलती रहती है। भाई ऐसा तो हुआ नहीं मार्केट जिस पूरी 90 डिग्री में गिर गई, ऐसा हो नहीं सकता है, आराम से धीरे गिरती। क्यों? इन्हीं के बीच में छोटे छोटे टाइम फ्रेम में सबको दिखाया, टू आवर में, आवर में सप्लाई जोन डिमांड जोन बनते रहते हैं, इन्हीं को मार्केट जो है स्टेप बाय स्टेप इनका रिस्पेक्ट करते हुए चलती रहती है, तो उसी में ऐसे हमारा चार्ट बनता है, जिग जैग फॉर्मेशन होता है। अगर मैं दूर की बात करूं दोस्तों, तो मैं आपको दिखाना चाहता हूं nifty फिफ्टी में, nifty फिफ्टी में जो मुझे एक अच्छी एरिया दिख रही है, तो डेली टाइम फ्रेम पर तो कोई अच्छी अच्छी एरिया नहीं है, हम वीकली पर देखते हैं। ये एरिया देखिए दोस्तों, मैं इसको अगर मार्क कर देता हूं तो दोस्तों देखिएगा, ये एरिया हमको बहुत अच्छी लग रही है, जहां से मार्केट होल्ड हो सकती है अच्छी खासी तरीके से। देखिए एक बार यहां पर मार्केट एक बार ऑलमोस्ट यहां तक आई, लेकिन देखिए इस थोड़ी सी दूरी रह गई, हिट नहीं कर पाई। ये थोड़ा सा इसको डिप में भी आना चाहिए, आपकी nifty डिप में यहां तक आ सकती है दोस्तों। अगर इस एरिया की मैं बात करता हूं तो ये कौन सी एरिया है, सत्रह हजार दो सौ, सत्रह हजार आठ सौ पचहत्तर, मतलब नहीं सॉरी सोलह हजार आठ सौ पचहत्तर से लेकर के सत्रह हजार दो सौ के बीच की जो रेंज है, ये काफ़ी अच्छा डिमांड जोन लग रहा है। तो जब nifty bank आएगी उधर से, इधर से nifty फिफ्टी आएंगी, तो आपस में दोनों अगर यहाँ पर एक साथ पहुंचती हैं तो यहाँ से आपको अच्छी रैली मिलेगी। इन केस दोस्तों आप दूर की सोचिए दोस्तों, आपको दोनों चीज़ फॉलो करना है, आपको nifty फिफ्टी nifty bank दोनों को साथ लेकर चलना है। ये एरिया देखिए दोस्तों, मैंने ये मार्क किया, अगर जब nifty फिफ्टी यहाँ पर आएगी इस जोन में और उस टाइम nifty bank भी किसी अच्छे जोन में आ गई, तब तो आप यहाँ से एक बार को ऑल टाइम हाई भी देख लेंगे। लेकिन इन केस पिक्चर आपको साफ क्लियर कर देता हूं कि जब तक दोनों एक साथ किसी अच्छे डिमांड में नहीं आएंगे तब तक आपको अच्छी रैली नहीं दिखाई देगी। अभी मैंने आपसे रिलायंस के बारे में बात करी थी। देखिए दोस्तों, प्रिडिक्शन करना सीखिए खुद से, टिप्स लेने की कोई जरूरत नहीं है। मैंने अभी आपसे बोला था कि रिलायंस में आपने देखा इस वीक अच्छी खासी रैली आई, ये देखिए ये रैली आई। हमने कहा रिलायंस क्या है, nifty फिफ्टी का सबसे ज़्यादा हाली बेटर स्टॉक है, इसका वेटेज nifty फिफ्टी में सबसे ज़्यादा है, टेन परसेंट अकेले है। इसलिए जब रिलायंस भागता है तो nifty फिफ्टी को लेकर वो ऊपर चला जाता है, या इसमें सेलिंग आ गई तो nifty फिफ्टी नीचे आ जाती है। इस वजह से nifty फिफ्टी ऊपर चली गई, लेकिन nifty bank ऊपर नहीं गई। क्यों? nifty bank का कोई भी अच्छा स्टॉक ऊपर नहीं गया, इसलिए वो nifty bank सेलिंग में ही रही। अब आप देखेंगे nifty फिफ्टी और nifty bank दोनों एक साथ सप्लाई जोन में है, इसलिए मैं तो कहूँगा अगर दूर की सोची जाए तो इस समय हमको लॉन्ग नहीं होना चाहिए इंडेक्स में। हमें इस समय जो मेरा व्यू है पर्सनल कि इसमें मार्केट में इस समय आपको गिरावट दिख सकती है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आई होगी। प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.